करनाल की हासी रोड़ पर 84 साल के बुजूर्ग को कलपना चावला मेडिकल होस्पिटल में हारिटेक के बाद भरती करवाया गया और बुजूर्ग की मोत हो गई जिसके बाद शफ परिजनों को सोपने से पहले उनका कोविट टेस्स करवाया गया जिसकी रिपोर्ट कुस देर बाद आनी थी और रिपोर्ट पोजिटिव आई लेकिन मेडिकल स्टाफ ने रिपोर्ट नेगिटिव बताकर शफ परिजनों को सोप दिया शफ परिजनों को सोपने के बाद परिजन शफ को शमशान घाट ले आए और जब मृतक का अंतिम संस्कार होने ही वाला था कि वहाँ पर पुलिस और स्वास्ते विभाग की टीम पहुँच गई जिसने ये जानकारी दी कि मृतक की रिपोर्ट पोजिटिव थी जिसके बाद परिवार के लोगों को दूर किया जाता है और शफ को उठाकर एंबुलेंस में रखकर उस शमशान घाट ले जाया गया जहां पर करोना से जान गवाने वालों का संस्कार होता है के तो कि आदर करने आगे थे संस्कार करने के लिए हमने सारा कुछ यहाँ वह कर लिया था अंबुलेंस किया है वहां से उनीक एंबुलंस में हम लेके आया है और उन्से जब गयर जो आदमी वहां वह लिख रहा था वह जो पर्चा जो इंचार्ज लिख रहा था उससे हमने पूछा वियर बोड़ी फोचिव थी उसने बताया हमारे को भी नेगटिव और पुछे भी से पुलीश आगई टीम है तो काफी दिर पूलिस जो है पूलिस की टीम आई पूलिस की टीम आने के बाद जूब जो पूलिस वड़ोंने कि अदर एक डैट बोडी कोई है जो पोजटीव है और उसको रोको जो जिनकी पोजटीव भी थी यह उन आदमियों को यह कहा गया पर तुमारी बोडी नेगटिव है उनके गर के सदेश्चें उनका संसकार के लिए एक जैसे आम रिति बार से करते हैं नलाते हैं उसको हम पोचे तो करने लगे मारे को पुझे आपने मारे को बताया नहीं इंग्टीव एए पोस्टीव है तो यह पोस्टिव है किसने नेगेटिव का था जो नहीं पता था जो मारे कंट्रोल रूम से टेलिफोन आया पीछे बीटी आई और अभी आपके सामने गाड़ी आई है कलपना चावला से डेट बोड़ी रखवा जी है वह वह पोस्टीव है इसका संस्कार आई टे चो जो मारा बनाया हुआ है करो मारे को यह कहा गया डेट भोड़ी देते टाइम भी नोने यह कहा बहुत दो गंटे में देंगे एक गंटे में देंगे ऐसे करते करते इनको आज स्याम कर दिए डेट बोडी लेके गहें है बोडी आज रखवाई है वो दिशा लिबर्टी चौप में गई है तुम्हीं चल अपनी जी